हमारे स्कैल्प और हेयर ऑयली है, हेयर फॉल इश्यूज बहुत आने लग गए हैं, ज्यादा oily hair होने की वजह से स्टाइलिंग प्रॉपर्ली नहीं हो पाती। Hey guys, my name is Sahil Gera and welcome back to the Dynamite Male, जहां पे हम आपके लिए लेके आते हैं बहुत ही informational and very practical videos जो आप घर पे ही इस टाइम पे कर सकते हैं। You can manage your oily scalp and your oily hair. बहुत ही गंदा लगता है, हमारे बाल बहुत ज्यादा ऑयली होते हैं हर 2 दिन के अंदर और आपके फोरहेड भी ज्यादा चमकने लगता है, जिससे कि आपको एक्ने इश्यूज भी हो जाते हैं। तो स्पेसिफिकली आज हम oily hair पे फोकस करने वाले हैं कि कैसे आप उसको डील कर सकते हो एंड ट्रीट कर सकते हो। टोटल 5 ऐसे वेरी प्रैक्टिकल मेथड बताऊंगा, इससे डेफिनेटली आपका ये चीज सॉल्व हो जाएगी। तो ज्यादा टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करते, स्टार्ट करते हैं हमारे सबसे पहले प्रोडक्ट के पास में, जिसमें हम बात करने वाले हैं अबाउट शैम्पू एंड कंडीशनर। लेकिन आपको पता कैसे लगेगा कि आपका स्कैल्प और हेयर ऑयली है? तो जब आप सुबह उठोगे तो आपको एक टिश्यू लेना है एंड अपने स्कैल्प पे थोड़ा सा रब करना है, एंड अगर आप टिश्यू पे ऑयल नोटिस करते हो that means कि आपके oily hair एंड स्कैल्प है। तो ज्यादा टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करते, सीधा स्टार्ट करते हैं हमारे प्रैक्टिकल मेथड नंबर 1 से, जहां पे हम बात करने वाले अबाउट शैम्पू एंड कंडीशनर। लेकिन कौन सा इस्तेमाल करना है? तो बेसिकली शैम्पू एंड कंडीशनर इसलिए करते हैं कि हमारे बाल बहुत ज्यादा ऑयली होते हैं, हमारे डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, और अगर बैक्टीरिया ज्यादा हो जाए तो सीधा आपको देखने को मिलेगा हेयर फॉल। तो ये चीज हमने बिल्कुल नहीं करनी और ऑयल को बहुत अच्छे से कंट्रोल करना है। तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे शैम्पू की। तो मैंने स्पेसिफिकली इस प्रॉब्लम को डील करने के लिए एक थोड़ा सा डिफरेंट बट प्रोफेशनल प्रोडक्ट मंगवाया है, जो कि है फ्रॉम लॉरियल। इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट है which is पिरोक्टॉन ओलामाइन, जो कि एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो आपकी ये प्रॉब्लम तो सॉल्व करता है। जितने भी स्कैल्प के ऊपर बैक्टीरिया होता है, फंगल इंफेक्शन हो जाते हैं, उसको वो रिमूव करता है। अगर आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम है तो उसके साथ बहुत अच्छे से डील करता है। जो हमारे स्कैल्प पे प्रेजेंट सेबेशियस ग्लैंड्स होते हैं, वो जो ऑयल प्रोडक्शन ज्यादा होती है उसको वो रिड्यूस करता है और आपका नेचुरल पीएच बैलेंस मेंटेन करने में हेल्प करता है, जिससे कि क्लॉगिंग नहीं होगी, ना आपको हेयर फॉल दिखने को मिलेगा, ना आपका स्कैल्प और हेयर ऑयली रहेंगे। साथ ही साथ जितना भी एक्सेस ऑयल होगा, डर्ट होगी, उन सबको तो रिमूव करेगा ही, लेकिन आपके बालों पे बहुत ही सूदिंग इफेक्ट देता है, जिससे कि जो आपके बालों में अगर फ्रीजीनेस है उसको खत्म करेगा, बहुत ही स्मूथ बनाएगा और इंस्टेंटली यूज करते ही आपको फर्क दिखेगा। ये स्पेसिफिकली इस प्रॉब्लम के साथ डील करने के लिए थोड़ा सा कहीं ना कहीं एक्सपेंसिव है, तो इसका ऑल्टरनेटिव मैं आपको जरूर दे देता हूं। तो इंदुलेखा का आता है bhringraj oil, वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। ये सारी प्रॉब्लम्स इंदुलेखा का शैम्पू आपके साथ डील कर सकता है। बहुत ही नेचुरल इंग्रेडिएंट्स भी उसके अंदर है और मैं पहले से यूज करता आ रहा हूं एंड it is amazing. अगर आपको ये बहुत एक्सपेंसिव नहीं खरीदना तो मैं आपको सीधा सीधा बोलूंगा यूज that one. Problem ये होती है हर 2 दिन में हमारे oily hair हो जाता है और हमें लगता है कि हमें शैम्पू कर लेना चाहिए, लेकिन वो हमारे स्कैल्प को और हेयर को बहुत बुरी तरीके से डैमेज करता है एंड जिसकी वजह से आपको देखने को मिलता है हेयर फॉल। तो आपको रुक जाना है, हफ्ते में मैक्स टू मैक्स 1 या 2 बार आपको शैम्पू करना है, इससे ज्यादा मत करना, अदरवाइज आपके बाल बहुत जल्दी गायब हो जाएंगे। अब बात कर लेते हैं कंडीशनिंग की। जब हमने शैम्पू किया तो हमारे बालों में से जितनी भी डर्ट थी, ऑयल था, सब रिमूव हो गया।
और आपका स्कैल्प बिल्कुल रॉ है, बट हमें चाहिए यहाँ पे प्रोटेक्शन ताकि बाहर का बैक्टीरिया ना आ पाए, किसी भी टाइप के इंफेक्शन वगैरह ना क्रिएट कराए जिससे कि आपके स्कैल्प को डैमेज हो। तो इसलिए हम यूज करते हैं कंडीशनर, ताकि जो पीएच बैलेंस थोड़ा बहुत बिगड़ गया था उसको वो वापस से रीइंस्टेट करे और जो नेचुरल पीएच बैलेंस आपके स्कैल्प के ऊपर होता है उसको वो बहुत अच्छे से मेंटेन रखता है एंड हाइड्रेशन भी प्रोवाइड करता है, जिससे कि ओवरऑल फील जो है आपके बालों की बिल्कुल नरिश्ड एंड कंडीशनड आती है। तो इसके लिए जो हम यूज करें which is anti frizz leave in conditioner, और इसके अंदर आपको मिल जाता है हाइलुरोनिक एसिड और ऐसे कुछ फैटी एसिड्स प्रेजेंट होते हैं जो आपके बालों को बहुत अच्छे से कंडीशन करता है, शाइन लेके आता है, स्मूथनेस लेके आता है और फ्रीजीनेस तो आपको बिल्कुल नहीं होगी। और जब आप इसको अप्लाई करोगे तो आपके स्कैल्प के ऊपर एक प्रोटेक्टिव लेयर फॉर्म करता है, जिससे कि किसी भी टाइप के इंफेक्शन आपको नहीं फेस करने पड़ेंगे एंड आपके लंबे टाइम तक बाल हेल्दी रहेंगे। कंडीशन बहुत लोग नहीं करते हैं, लेकिन आपको ये चीज मिस नहीं करनी in this summer hair care routine. दोनों शैम्पू एंड कंडीशनर के लिंक्स अगेन आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Coming on to the practical method number 2 is using tea tree oil. ये होता है kind of an essential oil जो कि आप डायरेक्टली अपने स्कैल्प पर नहीं इस्तेमाल कर सकते। अगर आप करोगे तो आपके हेयर और स्कैल्प को वो बहुत बुरी तरीके से डैमेज करेगा, तो इसको हमने थोड़ा सा डाइल्यूटेड फॉर्म में इस्तेमाल करना है। tea tree oil के बहुत बेनिफिट्स होते हैं। इसको अपने नॉर्मल शैम्पू या कंडीशनर में मिक्स करना है या सिंपल पानी में मिक्स करके अप्लाई करना है, सिर्फ 1 से 2 ड्रॉप, उससे ज्यादा नहीं। इसका रिजल्ट आपको क्या देखने को मिलेगा, जो ऑयल प्रोडक्शन आपके बालों में होती है वो बिल्कुल स्टॉप हो जाएगी, किसी भी टाइप का इंफेक्शन नहीं होगा। इसकी काफी एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज भी होती हैं और ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स प्रेजेंट होते हैं जो आपके बालों को लंबे टाइम तक हेल्दी रखता है और आपकी लुक पता कैसी आएगी, बिल्कुल वॉल्यूम वाली, शाइनी वाली और बहुत मस्त लगेंगे। तो that is the power of this tea tree oil. Again link आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। थर्ड पॉइंट में हम यूज करने वाले हैं एक hair serum, जो कि अगेन बहुत प्रैक्टिकल है आपके लंबे टाइम तक बालों को हेल्दी रखने के लिए। तो बेसिकली सीरम यूज करने से आपके बालों को बहुत अच्छे से हाइड्रेशन मिलती है, स्कैल्प को बहुत अच्छे न्यूट्रिशन मिलता है। तो स्पेसिफिकली जो हम यूज करें इसके अंदर आपको मिल जाता है ओमेगा 3, 6 एंड 9 और एक और इंग्रेडिएंट which is फाइटोस्क्वालान। इसका काम क्या होता है कि जो आपके हेयर फाइबर्स है उसको वो एक बहुत ही प्रोटेक्टिव कोटिंग प्रोवाइड करता है, जिससे कि शाइनी लुक भी आपको मिलती है और उस कोटिंग की मदद से आपके बालों में स्प्लिट एंड्स नहीं होते, जिसकी वजह से आपके बालों की रफ लुक नहीं आएगी। अगेन ये वाला जो मैं यूज कर रहा हूं ये है बेयर एनाटॉमी का। जैसा भी आपका हेयर टाइप है, ड्राई, नॉर्मल, ऑयली, आप सब में इस्तेमाल कर सकते हो। ये हेल्प करेगा आपके स्कैल्प और हेयर को बिल्कुल नॉर्मल लाने में। बस कुछ इसकी ड्रॉप्स लेनी है और हेयर और स्कैल्प के ऊपर अच्छे से मसाज करनी है एंड that's it. ये थोड़ा सा कहीं ना कहीं आपको एक्सपेंसिव लग सकता है। इसका भी ऑल्टरनेटिव मैं आपको बताता हूं, बियर्डो का आता है hair serum, वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, because पहले मैं भी वो काफी यूज कर चुका हूं। तो जो भी आपको सूट करे आप वो ही ले सकते हो। Coming on to the practical method number 4 is using a sea salt spray. जब हमारा स्कैल्प और हेयर काफी ऑयली होते हैं तो सी सॉल्ट स्प्रे क्या होता है, वो सारा का सारा जो ऑयल है वो खींच लेता है, आपके बालों और स्कैल्प को थोड़ा सा नॉर्मल रेंज में लेकर आता है। आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपके बहुत ज्यादा ऑयली बाल है। स्पेसिफिकली अगर आप बीच वगैरह में चले जाओ ना तो आपके बालों की बैंड बज जाती है because of the oil production. तो अभी in this summer hair care routine आपको ये sea salt spray definitely use करना है। अपने बालों पे थोड़ा सा इसको स्प्रे करना है और अच्छे से मसाज करना है। उसके बाद नॉर्मल ड्राई होने दो, या अगर आपको थोड़ी बहुत स्टाइलिंग करनी है विद the blow dry तो आप उससे भी कर सकते हो। और जैसे ही सूख देंगे ना, फर्क नोटिस करोगे कि आपके बालों में बिल्कुल भी ऑयल नहीं दिख रहा और स्टाइलिंग भी क्या होता है इससे बहुत बेटर हो जाती है because of the volume that it achieves. मैं जो यूज करता हूं यह है टोनी एंड गाय का सी सॉल्ट स्प्रे। बहुत टाइम से यूज करता रहा हूं, कम से कम चौथी या पांचवी बॉटल है मेरी। अगेन लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Coming on the practical method number 5, जब हमारे ऑयली बाल होते हैं तो उसकी स्टाइलिंग करना बहुत मुश्किल हो जाता है। यहाँ पे जब स्टाइलिंग की बात आती है तो हम वैक्स या क्ले वगैरह यूज करते हैं। क्ले वाली जो होती है ना वो क्रीम बेस्ड और ऑयल बेस्ड होती है। अगर आपके बाल ऑलरेडी ऑयली है तो कुछ देर बाद ना वो और ज्यादा ऑयल आपको देखने को मिलेगा। तो मैं आपको रेकमेंड करता हूं कि यहाँ पे आपको जेल बेस्ड या पॉमेड यूज करनी है जो कि वाटर से बनी हुई है। इससे जब आप स्टाइलिंग करते हो आपके बालों में शाइन भी आएगी, आपका ऑयल कंट्रोल्ड रहेगा और आपकी लुक एकदम स्टाइल्ड अप निकल के आएगी। कोई भी पॉमेड यूज कर सकते हो, मैं एक दो लिंक्स नीचे डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो गाइस ये थे हमारे टोटल ऐसे 5 वेरी प्रैक्टिकल मेथड जहां पे आप अपना ऑयली जो बाल है और स्कैल्प है उसको डील कर सकते हो बिना किसी टेंशन के, बहुत इजीली, और फर्क आपको दिख जाएगा within a week. Also guys Amazon पे बहुत बढ़िया सेल इस टाइम पे चल रही है, काफी अच्छे अच्छे डिस्काउंट आपको इजीली मिल जाएंगे। तो जितनी मैंने आपको चीजें बताई आप डेफिनेटली कुछ अच्छी डील्स ग्रैब कर सकते हो। और गाइस ये थी हमारी आज की वेरी प्रैक्टिकल वीडियो। आप श्योर आपको वीडियो काफी इंफॉर्मेशनल और हेल्पफुल लगी हो। अगर सच में अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर देना और हमारा चैनल the dynamite mail को तब सब्सक्राइब करना अगर आपको लगता है कि हमारी जो वीडियो है that was worth watching. Also guys you can follow me on Instagram @thedynamitemale। आज की वीडियो में से कोई भी आपका क्वेश्चन हो आप मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। नेक्स्ट वीडियो का टॉपिक आपको कौन सा चाहिए इन this summer मेरे को वो भी बता देना, मैं जरूर डाल दूंगा। And thank you so much guys for watching this video. अपना ध्यान रखो, अपने बड़ों का भी ध्यान रखो, and I see you guys in my next video.